हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल में। सो फ्रेंड्स, राजस्थान में फाइनली NEET की जो स्टेट कोटा की counselling है दोस्तों वो स्टार्ट हो चुकी है। जी हाँ दोस्तों, राजस्थान ने अपनी फर्स्ट ऑफ नवंबर से NEET 2020 की जो स्टेट कोटा की counselling है उसका रजिस्ट्रेशन स्टार्ट कर दिया है। उसके साथ साथ दोस्तों उन्होंने बहुत ही कम टाइम दिया है आपको फीस पेमेंट करने से रिलेटेड, और उन्होंने ये भी बताया कि वो प्रोविजनल मेरिट लिस्ट किस डेट को अनाउंस कर देंगे और पूरी डिटेल उन्होंने दिया है कि किस तरह से आपको फॉर्म फिलअप करना है और किन किन चीज़ों का ध्यान रखना है। जी हाँ दोस्तों, मैं आपको Official notice पे ले चलता हूँ जहाँ पे मैं आपको पूरी अपडेट दूंगा कि उन्होंने स्टेट कोटा counselling में क्या क्या नई अपडेट दी है, क्योंकि लगभग सभी स्टेट्स का सेम रूल होता है। तथा तो मैं दूसरे स्टेट के स्टूडेंट से रिक्वेस्ट करूंगा कि इस वीडियो में जो डिटेल्स है उनको ढंग से पढ़े, क्योंकि आपके स्टेट में भी सेम डिटेल्स रिक्वायर्ड होंगी। सो दोस्तों, ये है ऑफिशियल वेबसाइट का लिंक जो मैंने आपके स्क्रीन पे दिखा दिया है। ये Official notice आप देख सकते हो, office of the chairman of NEET UG medical dental admission counselling board 2020, और ये राजस्थान के लिए नोटिस है दोस्तों। उन्होंने अपनी ऑफिशियल वेबसाइट के एड्रेस भी यहाँ पे आपके सामने स्क्रीन पे दिए हैं। First address is this one and second address is this one. उसके बाद दोस्तों आप स्क्रीन पे देख सकते हैं जो फर्स्ट एड्रेस है ना वो education dot Rajasthan dot G O V dot in. उस पर जाके जब आप एडमिशन पे नोटिफिकेशन पे क्लिक करोगे तो आपको नोटिस के पूरी डिटेल मिलेगी। उसमें दोस्तों लिखा हुआ है the allotment procedure of M B B S and B D S course will be carried out as directed by the medical education department government of Rajasthan and the schedule allotment the schedule for the allotment will be as below. तो उन्होंने लिखा है दोस्तों, साफ साफ आपके सामने स्क्रीन पे दिखा हुआ है कि आपका जो 1/11/2020 मतलब फर्स्ट ऑफ नवंबर से दोस्तों counselling स्टार्ट हो चुकी है दोस्तों, फर्स्ट ऑफ नवंबर से। और साफ साफ सबसे बड़ी बात दोस्तों ये लिखा है, आप पढ़ ढंग से पढ़ना, इसमें लिखा हुआ है the candidate who does not fill application, uh, application form will not be eligible for the allotment and both part 1 and part 2 of the application form will be mandatory. और आपको पार्ट 1 और पार्ट 2 दोनों एप्लीकेशन फॉर्म के दोनों सेक्शंस भरने हैं और दोनों आपके लिए बहुत मैंडेटरी है दोस्तों। उसके साथ साथ उन्होंने लिखा है the last date of depositing the fees, आपको 6 तारीख से पहले पहले फीस जमा करनी है दोस्तों, 6 तारीख से पहले पहले। उसके बाद दोस्तों उसके साथ साथ लिखा हुआ है कि the last date of submitting online application is छः, छः तारीख को ही है। तो आपके पास सिर्फ 1 से 6 तारीख का टाइम है दोस्तों स्टेट counselling में राजस्थान में पार्टिसिपेट करने का। आपके पास 6 दिन का टाइम है, 6 दिन में आप रजिस्ट्रेशन और ऑनलाइन पेमेंट कर सकते हो। उसके साथ साथ दोस्तों लिखा हुआ है publishing of the provisional list of verification P, और जो आपको वेरिफिकेशन जो P W D defence S T और एन आर आई कैटेगरी का जो लिस्ट होगी प्रोविजनल लिस्ट दोस्तों वो आपकी जारी कर दी जाएगी, आपको 7 तारीख को जारी कर दी जाएगी। और उसके साथ साथ दोस्तों लिखा है कि document verification before the board for P W defence and S T and N R I candidate के लिए 8 तारीख को आपको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए उन्होंने आपका प्रोसेस स्टार्ट कर दिया जाएगा। उसके साथ साथ दोस्तों लिखा हुआ है कि publishing of the provision merit list state P W D defence M B E W S S C S T और जो बाकी की कैटेगरीज है उनकी जो लिस्ट आएगी दोस्तों प्रोविजनल मेरिट लिस्ट वो आ जाएगी 9/11/2020 को, मतलब 5 नवंबर को आपके राउंड वन का रिजल्ट आएगा और आपके नौ तारीख को ये लगभग प्रोविजनल जो लिस्ट होगी वो स्टेट कोटा का जो 85 परसेंट कोटा होता है उसकी लिस्ट दोस्तों ये जारी कर दी जाएगी। जो भी बच्चे 85 परसेंट कोटा में पार्टिसिपेट कर रहे हैं तो उनको नौ तारीख को ही कर दी जाएगी। उसके बाद दोस्तों लिखा हुआ है कि आपकी जो चॉइस फिलिंग एंड डिपॉजिट में रजिस्ट्रेशन फीस दस से तेरह तारीख तक होगा। उसके बाद प्रिंटिंग द एप्लीकेशन फॉर्म दोस्तों आपका जो होगा वो होगा तेरह तारीख को। और दोस्तों जो फीस है, जब काफ़ी बच्चे पूछ रहे हैं कि फ़ीस क्या होगी, तो ये गवर्नमेंट फ़ीस आपके सामने स्क्रीन पे अवेलेबल है दोस्तों, लिखा हुआ है for government society college R U H S C M S जो फीस होगी, रजिस्ट्रेशन फ़ीस होगी दोस्तों वो दस हज़ार रुपये होगी और उसके बाद पाँच हज़ार एस सी एस टी और ओ बी सी के लिए होगी। और जो for private college medical college के लिए दोस्तों जो फीस होगी वो होगी वन लाख रुपीज़। तो आप देख सकते हो कि इसकी जो रजिस्ट्रेशन फ़ीस है वो टेन थाउजेंड स्टेट कोटा में यू आर कैटेगरी के लिए और फाइव थाउजेंड आपकी होगी जनरल ओ बी सी और एस टी कैटेगरी के लिए फाइव थाउजेंड ये फ़ीस होगी। तो जो बच्चे फ़ीस के बारे में पूछ रहे हैं उनके लिए अपडेट मैं भी यहाँ पे बता देता हूँ। उसके साथ साथ दोस्तों जो अलग है वो उन्होंने बताया हुआ है यहाँ पे कि printing of the online application form after the auto locking of the choices वो होगा तेरह तारीख को। उन्नीस तारीख को दोस्तों आपका होगा publishing of the first round allotment information on the website और उसके बाद printing of the allotment letter. दोस्तों आपके अलॉटमेंट लेटर प्रिंट होंगे बीस से ग्यारह नवंबर पच्चीस नवंबर के बीच में आपके अलॉटमेंट लेटर प्रिंट होंगे। उसके बाद रिपोर्टिंग और ज्वाइनिंग जो कैंडिडेट की होगी वो बीस से पच्चीस नवंबर के बीच में आपकी ज्वाइनिंग कराई जाएगी। तो 20 से 25 नवंबर के बीच में राजस्थान के जो कैंडिडेट हैं उनकी ज्वाइनिंग कराई जाएगी। उसके साथ साथ लिखा होता है जो सेकंड राउंड का जो अलॉटमेंट होगा ऑफलाइन होगा वो बाद में बताया जाएगा कब होगा, जब फर्स्ट राउंड कंप्लीट हो जाएगा उसके बाद होगा और उसके बाद की बाकी की डिटेल आपके सामने स्क्रीन पे अवेलेबल है। तो दोस्तों ये है पूरा नोटिस जो उन्होंने जारी किया है कि आपको अब मोटे मोटे वर्ड में मैं आपको बताऊँ तो एक तारीख से counselling स्टार्ट हो चुकी है। जो अभी राजस्थान के आपके फ्रेंड है उनको आप प्लीज़ बताइए कि आपका स्टेट कोटा की counselling स्टार्ट हो चुकी है दोस्तों, और छः तारीख को उसकी लास्ट डेट है फीस पेमेंट करने की, आपको छः तारीख से पहले पहले ये चीज़ कंप्लीट करनी है। उसके साथ साथ दोस्तों आपको चॉइस फिलिंग सारी चीज़ें करनी है। आपको जो भी डेट्स मैंने आपको बता दी है, टेन थाउजेंड जनरल की fees, five thousand S C S C और एस टी ओ बी सी की फ़ीस होगी और पी डब्ल्यू डी और एन आर आई डिफेंस कोटा की सीटें बहुत पहले ही वेरिफिकेशंस कर दिए जाएंगे। उसके बाद दूसरी कैटेगरी नॉर्मल कैटेगरीज के करे जाएंगे और जो आपके अलॉटमेंट लेटर हैं दोस्तों वो बीस से पच्चीस नवंबर के बीच में प्रिंट भी हो जाएंगे। और दोस्तों ये थी राजस्थान में स्टेट कोटा की एम बी बी एस के पूरा डिटेल कि आपका कब counselling होगा, किस डेट को होगा, कब फीस पेमेंट होगी, क्या क्या करना है। और सबसे बड़ी रिक्वेस्ट उन्होंने की है कि अगर आप counselling में पार्टिसिपेट कर रहे हो तो आपको पार्ट वन और पार्ट टू दोनों एप्लीकेशन फॉर्म के दोनों डिटेल करने होंगे। अगर आपको कहाँ पे रजिस्ट्रेशन करना, ऑफिशियल लिंक जो मैंने आपको स्क्रीन पे दिखा दिया है, this is the official link, this is the official link guys, यहाँ पे आप जाके आप रजिस्ट्रेशन कर सकते हो या Raj medical two thousand twenty dot com यहाँ पे जाके दोनों पार्ट रजिस्ट्रेशन करने, पार्ट वन और पार्ट टू। और दोस्तों ये थी ऑफिशियल अपडेट आप लोगों के लिए जो भी राजस्थान से स्टेट कोटा की counselling के लिए पार्टिसिपेट करते हैं। नए वीडियो में मिलता हूँ नए स्टेट कोटा की counselling के लिए, तब तक के लिए all the best for your counselling and results guys.